नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। हम लोग परीक्षा की तैयारियां कर रहे हैं, भौतिकी के लिए एग्ज़ाम सीरीज चल रही है और हम जो है टारगेट कर रहे हैं 2023 के एग्ज़ाम को। यहाँ पर आपको हमारे एप्लीकेशन में भी ये सारी वीडियोस, एडिशनल कंटेंट यानी कि माइंड मैप और शॉर्ट नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इन सारी चीज़ों के साथ में मिल जाएंगे। तो आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करें और हमें वहां से देखने का प्रयास करें। लेकिन यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ में भी हमको साझा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिल सके। आगे हम बात करते हैं कि हम लोगों ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण और अल्टरनेटिंग करंट यानी कि एसी के बारे में जो है बातें चालू की थी और इसी सिलसिले में हम लोगों ने बहुत सारी बातें जैसे चुंबकीय फ्लक्स, फैराडे का नियम, इसके बाद में जो है आ, फ्लेमिंग का नियम और फ्लेमिंग के नियम के बाद में जो है आ, गतिज विद्युत वाहक बल के बारे में जो है बातें कर ली थी। इसके बारे में हम सीख गए थे। अब इसके आगे जो है हम और क्या सीख सकते हैं, तो इसके बाद में हम प्रेरकत्व के बारे में बात करेंगे। अब ये प्रेरकत्व क्या होता है और इसका जो है क्या उपयोग किया जा सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। हम देख रहे हैं कि सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर जो है जो विद्युत वाहक बल है ई, इसके बारे में हम लोगों ने लिखा कि ये होता है डी फाई बटा डी टी। अच्छा, ये विद्युत वाहक बल जो है, जो जब जैसे ही विद्युत वाहक बल यहाँ पर होगा, ये काम क्या करेगा, ये काम ये करेगा कि जो है यहाँ पर विद्युत धारा उत्पन्न होगी। तो इस तरीके से हम और क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि फ्लक्स में परिवर्तन की जो दर है, फ्लक्स में जो परिवर्तन की दर है वो अनुक्रमानुपाती होती है विद्युत धारा में परिवर्तन के दर के बराबर। और इसलिए जो है यदि हम dt और dt को यहाँ से काट दें तो विद्युत फ्लक्स में जो परिवर्तन है वो अनुक्रमानुपाती हो जाता है विद्युत धारा में परिवर्तन के बराबर। अब जो है यहाँ पर जो है यदि हम बराबर का चिन्ह लगाने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पर जो है हमको एक नियतांक रखना पड़ेगा जिसे हम अनुपातिक नियतांक कहते हैं। इस नियतांक को जो है अब हम जो है यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि इस नियतांक के लिए जो है हम दो प्रकार की स्थितियाँ सोच सकते हैं। किस प्रकार की स्थितियाँ सोच सकते हैं? पहला ये देखिए कि हमको जो है पहली पहली स्थिति ऐसी सोचनी है जहाँ पर जो है जैसा कि हम लोगों ने फैराडे के नियम में देखा था, और वो क्या देखा था, फैराडे का प्रयोग में देखा था कि हमारे पास में पहली कुंडली ये है जिसमें जो है I one धारा प्रवाहित हो रही है और दूसरी कुंडली है जिसमें जो है आई टू धारा उत्पन्न इसलिए हुई ताकि वह फ्लक्स के मान में परिवर्तन का उपयोग विरोध कर सके। तो मतलब ये है कि पहली कुंडली में धारा के मान में परिवर्तन के कारण, पहली कुंडली में धारा के मान में परिवर्तन के कारण चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन हो गया और चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन के कारण उस चुंबकीय बल के मान में परिवर्तन के कारण चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन हुआ। इस परिवर्तन का विरोध किसने किया? दूसरी एक कुंडली ने किया। वहां पर जो है धारा के मान में परिवर्तन, धारा के मान में परिवर्तन हो गया और इस धारा के परिवर्तन ने, इस धारा के परिवर्तन ने पहली कुंडली में फ्लक्स के परिवर्तन का विरोध किया। तो जब दो कुंडलियां हों तो आपस में ये विरोध कर रहे हैं और इसलिए जो है इसे हम क्या कहेंगे, अन्योन्य प्रेरण कहेंगे। इसके विपरीत आप मान के चलिए कि आप, आप जो है एक ही कुंडली में धारा प्रवाहित कर रहे हैं, इस कुंडली में I one धारा प्रवाहित हुई, I one धारा प्रवाहित हो रही है, इसके मान में अगर आप परिवर्तन करेंगे तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के मान में परिवर-, चुंबकीय क्षेत्र के मान में परिवर्तन होगा। इस परिवर्तन के कारण इस कुंडली में स्वयं ही फ्लक्स के मान में परिवर्तन होगा और इस फ्लक्स के मान में परिवर्तन का विरोध करने के लिए इस कुंडली में ही स्वयं ही विपरीत दिशा में यदि धारा जो है प्रवाहित होने लग जाए तो ऐसी स्थिति में हम क्या बोलेंगे कि यह स्वप्रेरण है। अब इसका मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं कि जो है एक छोटी सी कहानी ये कि आप जो है बहुत ही सिंसियरली, बहुत ही गंभीरता के साथ में अपने परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं। ऐसी स्थिति में यदि आपके आसपास जो है, यदि आपके परिवार में कोई शादी है, अब क्या हो रहा है कि आप यदि स्वयं ही उस शादी में ना जाने का फैसला लें, कि आप जानते हैं कि आपकी बोर्ड की परीक्षाएं हैं वो भी बारहवीं की, तो आपने ये फैसला लिया कि मैं स्वयं ही उस शादी में नहीं जाऊंगा या नहीं जाऊंगी, तो ये आपकी अपनी प्रेरणा है जिसके कारण आपने अपने अंदर जो है व्यवधान के या यानी कि फ्लक्स के मान में परिवर्तन का विरोध कर लिया, तो इस कारण जो है जो घटना हुई इसे हम स्वप्रेरण कहेंगे। लेकिन यदि आप उत्साहित थे कि नहीं मुझे भी शादी में जाना है और आपकी मम्मी ने आपको नहीं जाने दिया, बेटा परीक्षा है हम जाके वापस आ जाएंगे, तुम पढ़ाई करो, ऐसी स्थिति में मम्मी, क्योंकि आप नहीं हैं इसलिए मम्मी के विरोध को जो है हम अन्योन्य प्रेरण कहेंगे, या पापा के विरोध को या बड़े भाई के विरोध को अन्योन्य प्रेरण कहेंगे। जब किसी दूसरी कुंडली ने आपके अंदर होने वाले परिवर्तन का विरोध किया हो तो अन्योन्य प्रेरण, और अगर आपने ही स्वयं अपने अंदर होने वाले परिवर्तन का विरोध कर लिया तो वह स्वप्रेरण कहलाएगा। अब ये प्रेरण के बारे में जो है हम लोगों ने समझ लिया। तो जब जो है किसी दूसरी कुंडली के कारण जो है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो है क्या नियतांक मिल रहा है, यहाँ पर आपको मिल रहा है D five is proportional to D I. अब यहाँ पर जो है यदि धारा के मान में परिवर्तन का विरोध स्वयं ही कर किया जाए तो यहाँ पर जो है फाई का स्वप्रेरकत्व यानी कि एल आई जो है इस प्रकार से मान निकाला जाएगा। यहाँ पर ये नियतांक उपयोग हुआ, लेकिन यह स्वप्रेरण के कारण उस कुंडली के द्वारा स्वयं ही किया गया। लेकिन यदि दूसरी कुंडली द्वारा जो है इसका विरोध किया जाए तो आप जो है इसको एम आई बोलेंगे और ये म्यूचुअल के लिए लगा हुआ है, मतलब अन्योन्य के लिए लगा हुआ है। और यहाँ पर क्योंकि ये दो कुंडलियों के अलग-अलग जो है विभिन्न विशेषताओं के कारण उसमें अलग-अलग टाइप से विरोध लगाया जा सकता है। पापा प्यार से समझाएंगे, मम्मी मार के समझाएगी, तो इसी तरीके से ये एम जो है वो दो लोगों के बीच की बात है, इसलिए यहाँ पर एम वन टू लग सकता है। यदि आपको ये चिन्ह नजर आए तो आपको प्रभावित नहीं होना है। अब अगली बात क्या करेंगे हम कि ये जो फ्लक्स में परिवर्तन की दर का मान धारा परिवर्तन के दर, दर, दर के मान से समानुपाती है, और यहाँ पर d phi by D T बराबर D, D I by D T, ये चीज़ हम लोगों ने देखा। और इसके बाद में जो है हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जितनी ज़्यादा चक्करों की संख्या होगी उतना ज़्यादा फ्लक्स के मान में परिवर्तन बढ़ेगा। तो यहाँ पर जो है अनुक्रमानुपाती में हम लोगों ने ये एन लगा दिया। अच्छा, इसका जो है इकाई क्या होता है, तो प्रेरकत्व की इकाई जो है हेनरी होती है, जिसे हम एच से प्रदर्शित करते हैं। ये इकाई है भैया। एल जो है स्वप्रेरकत्व, एम जो है वो अन्योन्य प्रेरकत्व, और इन दोनों को नापने के लिए हेनरी का उपयोग किया जाता है, जो कि जैसे कि लंबाई के लिए मीटर, जैसे कि, अ, क्षेत्रफल के लिए मीटर का वर्ग, उसी तरीके से इसको नापने के लिए हेनरी का उपयोग किया जाता है। चलें आगे बढ़ें। अब स्वप्रेरकत्व का गुणांक के लिए जो है हम लोगों ने यहाँ पर देखिए आप क्या देख रहे हैं कि L का उपयोग किया हुआ है, और ये L जो है वो स्वयं अपनी ही कुंडली में जो है इसका मान बताता है। इसके बाद में जो है इसमें प्रवाहित होने धारा, धारा के अनुक्रमण पर यदि कुंडली में आई धारा प्रवाहित करने पर उसमें बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई एफ जो है ये फाई बी उत्पन्न हो तो एल नियतांक लगाकर कुंडली के आकार, अब देखिए इस पर किस किस चीज़ का जो है असर पड़ रहा है, किस किस चीज़ के कारण जो है इसमें मान में परिवर्तन हो सकता है, कुंडली का आकार कैसा है, उसकी आकृति कैसी है, माध्यम और उसमें फेरों की संख्या। आकार में मतलब यह है कि कुंडली का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, उसके अंदर जो है उसे हम लोगों ने पानी में रखा है, उसे हम लोगों ने जो है सिलिकॉन में डाल के रखा है, उसके बीच में माध्यम कैसा है, उसके फेरों की संख्या कितनी है, इन सारी चीज़ों से फ़र्क पड़ता है कि उसका जो प्रे-, स्वप्रेरकत्व है उसके मान में क्या परिवर्तन होगा। आज ये बातें सीखने के बाद में आपकी जिम्मेदारी है कि आप मुझे बताएं कि आपके आसपास स्वप्रेरकत्व या अन्योन्य प्रेरकत्व मतलब इंडक्शन यूज़ करके कौन सा जो है सर्किट एलिमेंट आपको अपने घर में दिखाई देता है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।